बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam-O-Alaikum। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Distance, Time और Speed से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ऐसे क्वेश्चन अक्सर Competitive Exams में पूछे जाते हैं। इस वीडियो में आप क्या सीखने वाले हैं आज? सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फॉर्मूला, मतलब कि फॉर्मूले को किस तरह से रीअरेंज कर सकते हैं और Speed, Distance और Time का मतलब कि फार्मूला होता है क्या है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कन्वर्जन, मतलब कि Competitive Exams में अक्सर कन्वर्जन भी जाती है, मतलब कि आपको जो है Speed जो है किलोमीटर पर आवर में दी जाएगी और आंसर पूछा जाएगा मीटर पर सेकंड में, तो उसकी कन्वर्जन किस तरह से होंगी, मतलब कि उसको बिल्कुल हम आसान तरीके से एक ट्रिक से डिस्कस करेंगे। उसके बाद है जी एवरेज Speed को डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे लास्ट में कि अगर कोई बॉडी या फिर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो सेम Distance कवर करे लेकिन Speed डिफरेंट हो तो कितना Time लगेगा। इस तरह के कुछ न्यूमेरिकल्स होते हैं तो वो अक्सर Competitive Exams में पूछे जाते हैं, हम वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फार्मूला। फार्मूला क्या होता है जी Speed का? Speed is equals to distance divided by time, यानी कि Distance अपॉन Time. अब इस फार्मूले को यूज़ करते हुए हम Time का फार्मूला भी फाइंड आउट कर सकते हैं और Distance का फार्मूला भी फाइंड आउट कर सकते हैं। अब जिस चीज़ को भी हमने फाइंड आउट करना होता है तो उसको हम क्या कर देते हैं, हम उसको अकेला कर देते हैं, यानी कि उस चीज़ के पास कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो हम फर्स्ट फार्मूला जो है हम देखें क्या है, वो speed is equals to distance divide by time. अगर हमें यहाँ से ड्राइव करना हो Time का फार्मूला तो हम Time को डिनोमिनेटर जो मौजूद है Time, इसको हम इक्वल्स टू के उस तरफ ले जाएंगे लेफ्ट साइड पे, और तो वो आ जाएगा न्यूमरेटर में। लेकिन वहाँ जो Speed मौजूद है उस Speed को हम यहाँ ले आएंगे डिनोमिनेटर में, क्योंकि इज इक्वल्स टू के इस तरफ लाएंगे तो हम वो Speed Time से वहाँ मल्टीप्लाई हो रहा होगा तो यहाँ पर आके डिवाइड होगा। तो हमारा Time का फार्मूला किस तरह से ड्राइव होगा, time is equals to distance divided by speed. हमने क्या करा, Time को ऊपर लेकर Speed को नीचे ले आए तो हमारे पास Time का फार्मूला ड्राइव हो गया। थर्ड फार्मूला हम किसके लिए ड्राइव करेंगे, Distance के लिए। तो Distance के लिए किस तरह से करेंगे, फर्स्ट फार्मूले के हिसाब से हम देख लेंगे। बस Distance को फाइंड आउट करना है तो Time डिवाइड हो रहा है Distance से फर्स्ट फार्मूले के हिसाब से, तो हम Time को इज इक्वल्स टू के उस तरफ ले जाएंगे तो Distance का फार्मूला ड्राइव हो जाएगा, तो हो जाएगा ये distance is equals to speed multiply by time. अब हमने इस पहले फार्मूले से क्या बना लिया, Time का फार्मूला भी ड्राइव कर लिया, Distance का फार्मूला भी ड्राइव कर लिया। अब आपको एग्जाम में जब Speed पूछी जाए तो आप फर्स्ट वाला फार्मूला यूज़ कर लें, Time पूछा जाए तो सेकंड वाला, और Distance पूछा जाए तो थर्ड वाला। बेसिकली आपने सिर्फ एक ही फार्मूला याद करना है, Speed वाला। अगर Time पूछा जाए तो इस फार्मूले को रीअरेंज कर लें Time के हिसाब से, अगर Distance पूछी जाए तो इस फार्मूले को रीअरेंज कर लें Distance के हिसाब से।
Then four fourth क्या है कि फोर्थ यहाँ पर कन्वर्जन दी गई है क्या, वाई किलोमीटर पर आवर। कोई Speed दी गई है जो कि किलोमीटर पर आवर में, उसको आपने कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकंड में। तो आपने सिंपली इस वैल्यू का करना क्या है कि इस वैल्यू को मल्टीप्लाई करा दे फाइव से, डिवाइड करा दे एटीन से, तो वो सिंपल मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगी। अब ये डायरेक्ट कन्वर्जन मैं आपको क्यों सिखा रही हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम में अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में इतना Time नहीं होता कि हम पूरी पूरी कैलकुलेशंस करने बैठे हैं, क्योंकि ये जो डिटेल डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होते हैं ना, इसमें तो हमें पूरी कैलकुलेशन शो करनी होती है, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमें डायरेक्ट आंसर लाना होता है, तो आप इस शॉर्ट ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। अब इस शॉर्ट ट्रिक की डिटेल हम थोड़ा समझ लेते हैं ताकि हमें ये याद रहे कि हमने किस तरह से ये कन्वर्जन की है। तो किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे हम, जो भी Speed गिवन है हमने या सपोज की हुई वाई, तो उसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम कर देंगे multiply by thousand, then divided by एक वन आवर दिया हुआ है ना, तो पर आवर है यानी कि वन आवर, तो वन आवर में सिक्सटी मिनट्स होते हैं और सिक्सटी सेकेंड होते हैं, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी कर लेंगे हम। अब क्या होगा, तो सिक्सटी सिक्सटी के जो दो ज़ीरो है वो हमारे थाउजेंड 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 जो ऊपर है उसके दो ज़ीरो से कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारा क्या बचेगा answer, y multiply by ten divided by thirty six. अभी टेन डिवाइडेड बाई थर्टी सिक्स है तो हम इसको किस तरह से सिंप्लीफाई कर सकते हैं, टू फाइव ज़ार टेन, नीचे पढ़ेंगे हम टू वन ज़ार टू, वन कैरी जाएगा टू एट ज़ार सिक्सटीन, तो फाइव अपॉन एटीन आ गया। इस तरह से आ रहा है हमारा फाइव अपॉन एटीन। और ये मल्टीप्लाई बाय वाई होगा, वाई से मुराद ये है कि जो भी Speed आपको गिवन हो वो मल्टीप्लाई करा दे फाइव डिवाइड बाई एटीन से, तो आपकी जो किलोमीटर पर आवर की वैल्यू है वो मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगी। इसको आप याद रख लें, इसका ही उल्टा करेंगे तो मीटर पर सेकंड की वैल्यू आपकी कन्वर्ट हो जाएगी किलोमीटर पर आवर में। बस क्या करना होगा उल्टा, मतलब देखें अभी हम कर रहे हैं फाइव डिवाइड बाई एटीन, अगर मीटर पर सेकंड से हमें किलोमीटर पर आवर में जाना है तो हम क्या करेंगे, जो भी गिवन वैल्यू है मीटर पर सेकंड की उसको हम मल्टीप्लाई करा देंगे eighteen multiply by eighteen divide by five, तो मीटर पर सेकंड की जो वैल्यू है किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट हो जाएगी। इस तरह से हम कैलकुलेशंस करेंगे अभी आगे जाकर। लास्ट है जी एवरेज Speed. एवरेज Speed आपको जब भी पूछी जाए किसी भी क्वेश्चन में तो आपने करना क्या है कि टोटल Distance को डिवाइड करा देना है टोटल Time से, तो आपके पास एवरेज Speed आ जाएगी। अब हम डिस्कस करते हैं next question. Question number one है express the speed of eighteen kilometre per hour in metre per second, यानी कि इसमें कह रहे हैं कि एटीन किलोमीटर पर आवर जो है Speed है उसको कन्वर्ट कर दें मीटर पर सेकंड में। तो इसकी सिंपल से कन्वर्जन जो मैंने आपको सिखाई थी क्या करनी है कि जो भी वैल्यू गिवन है आपको Speed की उसको मल्टीप्लाई करा दे फिफ्टीन से और डिवाइड करा दे एटीन से, तो आपका ये जो Speed है वो कन्वर्ट हो जाएगी मीटर पर सेकंड में। तो अब हम इसको करके देख लेते हैं।
एटीन किलोमीटर पर आवर है, तो हम क्या करेंगे, eighteen multiply by fifteen divide by eighteen. तो अब डिनोमिनेटर में भी एटीन है और न्यूमरेटर में भी एटीन है, तो एटीन से एटीन कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, फाइव मीटर पर सेकेंड। ये सिंपल सी कन्वर्जन है, ये हो गई है। अगर हम वैसे करना चाहें कि मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड करें और divide by sixty, multiply by sixty करें तो वैसे भी आंसर फाइव ही आएगा, लेकिन ये शॉर्ट ट्रिक है कि आप इस तरह से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि express ten metre per second in kilometre per hour. इसमें मीटर पर सेकंड में Speed दी गई है, इसमें हमें इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में, तो इसको किस तरह से करेंगे हम, जो हमें वैल्यू गिवन है उसको मल्टीप्लाई करा देंगे एटीन से और डिवाइड करा देंगे फाइव से, यानी कि इसको पूरी वैल्यू को एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई कराना है। तो हम इसको कर लेते हैं ten multiply by eighteen divide by five, तो हम इस फाइव को टेन से कैंसिल कर सकते हैं, फाइव वन से फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। अब टू को एटीन से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आंसर आएगा thirty six kilometre per hour. यहाँ पे हमने एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई कराया है और अगर हमें मीटर पर सेकेंड में करना होगा तो फाइव बाई एटीन से करेंगे। आपको एक याद करना है, कोई भी एक की कन्वर्जन याद कर लें, दूसरी उसकी उलट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a man travel fifteen kilometre with speed of thirty kilometre per hour. He travel another place with twenty five kilometre with speed of ten kilometre per hour. What is the average speed for the entire journey? इसमें कह रहे हैं कि एक शख्स ने जो है फिफ्टीन किलोमीटर का Distance का ट्रैवल किया और Speed थी थर्टी किलोमीटर पर आवर, और एक दूसरी जगह पर उसी शख्स ने ट्वेंटी फाइव किलोमीटर का Distance ट्रैवल किया और Speed थी टेन किलोमीटर पर आवर। अब हमें पूरी जो जर्नी है उसकी एवरेज Speed को फाइंड आउट करना है, तो ऑप्शन देख लेते हैं, forty by three kilometre per hour, eighty by three kilometre per hour या फिर ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। तो एवरेज Speed का फॉर्मूला होता है जो total distance divide by total time. अब टोटल Distance तो हमारे पास आ सकता है क्योंकि फिफ्टीन को और ट्वेंटी फाइव को हम ऐड कर देंगे तो टोटल Distance आ जाएगा, लेकिन टोटल Time हमारे पास नहीं है। टोटल Time किस तरह से हम फाइंड आउट करेंगे, Speed का जो फार्मूला होता है speed is equal to distance divide by time, तो इसको Time के हिसाब से रीअरेंज कर लेंगे, time is equal to distance divide by speed हो जाएगा। अब, अब Time के हिसाब से हमने फार्मूला को रीअरेंज कर लिया, time is equal to distance divide by speed. अब हम दोनों Time को कैलकुलेट कर सकते हैं ईजिली। हम क्या करेंगे, Distance को डिवाइड कर देंगे Speed से। जो पहला Distance है वो क्या है, fifteen kilometre divide by thirty kilometre per hour है, तो फिफ्टीन डिवाइड बाई थर्टी करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, one by two. Fifteen one से फिफ्टीन, फिफ्टीन टू से थर्टी होता है, और वन बाई टू को हम फ्रैक्शन की फॉर्म में क्या लिखते हैं, पॉइंट फाइव, यानी कि पॉइंट फाइव आवर लगे हैं उनको। उस शख्स को पहला जो Distance ट्रैवल किया है उसमें कितना घंटा लगा है, आधा घंटा।
और टी टू किस तरह फाइंड आउट करेंगे, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर है Distance और Speed कितनी थी टेन किलोमीटर पर आवर, तो ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाई टेन करेंगे हम, तो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो five by two, five by two को फ्रैक्शन में लिखते हैं हम टू पॉइंट फाइव आवर। तो अब टू पॉइंट फाइव आवर और प्लस पॉइंट फाइव आवर, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा इसका, इन दोनों को ऐड करेंगे हम टोटल Time को, टू पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव आवर हो जाएंगे हमारे पास थ्री आवर्स। तो यानी कि टोटल Time है हमारे पास थ्री आवर्स। तो हम टोटल Distance क्या आ रहा था हमारा फोर्टी किलोमीटर और डिवाइड बाय टोटल Time क्या आ रहा है हमारे पास थ्री, तो फोर्टी बाई थ्री आएगा इसका आंसर किलोमीटर पर आवर। तो हम लिख लेते हैं फोर्टी बाई थ्री है हमारा ऑप्शन ए इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, a train with the speed of seventy two kilometre per hour travels in twenty seven second crosses four hundred metre long platform, what is the length of the train. इसमें कह रहे हैं, कह रहे हैं कि एक ट्रेन ने जो है वो Speed थी उसकी सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर और ट्रैवल किया ट्वेंटी सेवन सेकेंड में, कितना distance, four hundred metre long distance, यानी वो प्लेटफॉर्म जो कि फोर हंड्रेड किलोमीटर लॉन्ग था, तो उस ट्रेन की कितनी लेंथ होगी ये फाइंड आउट करना है। तो ऑप्शन ए लिख लेते हैं वन ट्वेंटी मीटर, ऑप्शन बी है वन फोर्टी मीटर, ऑप्शन सी है वन सिक्सटी मीटर। इसको किस तरह से करेंगे हम सॉल्व? सबसे पहले तो जो Speed दी गई है किलोमीटर पर आवर, इसको हम जो है वो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि हमें Time जो है वो सेकंड में दिया गया है। तो इसको सिंपली हम सेवेंटी टू को मल्टीप्लाई कराएंगे फाइव से और डिवाइड बाई एटीन, तो एटीन वन ज़ा एटीन एंड एटीन फोर ज़ा होता है सेवेंटी टू, देन फाइव फोर ज़ा होता है ट्वेंटी, तो हो गया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो एक सेकेंड में ट्वेंटी मीटर जो है आ, उसने Distance ट्रैवल किया है, तो ट्वेंटी सेवन सेकेंड में कितना होगा Distance ट्रैवल किया होगा, तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी सेवन कर देंगे तो आ जाएगा फाइव फोर्टी मीटर। यानी कि वो जो लेंथ थी ना ट्रेन की वो इसी के अंदर है, वो किस तरह से। अब ये फाइव फोर्टी मीटर है, ये किसकी है, प्लेटफॉर्म की भी है, जो प्लेटफॉर्म जो कि Distance ट्रैवल किया है वो प्लस ट्रेन की लेंथ इसमें ही ऐड हुई है। तो अब प्लेटफॉर्म की हमें दी गई है कितनी है फोर हंड्रेड मीटर, तो ट्रेन की कितनी होगी, तो हम फाइव फोर्टी में से माइनस कर देंगे जो प्लेटफॉर्म की लेंथ थी यानी कि फोर हंड्रेड, तो हमारे पास आएगा आंसर वन फोर्टी मीटर। तो वन फोर्टी मीटर कौन सा है, ऑप्शन बी। लास्ट क्वेश्चन है, a man takes fifty minutes to cover a certain distance at a speed of six kilometre per hour. If he walk at a speed of ten kilometre per hour he cover the same distance in. इसमें कह रहे हैं कि एक शख्स ने फिफ्टी मिनट्स के अंदर एक Distance ट्रैवल किया और उसकी Speed क्या थी सिक्स किलोमीटर पर आवर। अगर वो टेन किलोमीटर पर आवर पर सेम Distance जो है वो कवर करता है तो कितना Time लगेगा। अगर जो है उसकी Speed ज़्यादा हो जाती है, मतलब सिक्स किलोमीटर पर आवर है तो उससे ten kilometre per hour speed पे अगर वो वॉक करता है तो इस Speed पे कितना Time लगेगा अगर Distance सेम है तो। ऑप्शन देख लेते हैं, फोर्टी मिनट्स, थर्टी मिनट्स और ट्वेंटी मिनट्स। तो सबसे पहले हम डाटा बना लेते हैं। टी वन दिया गया है फिफ्टी मिनट्स, वी वन दिया गया है six kilometre per hour, T two हमें फाइंड आउट करना है यानी कि Time, और वी टू है हमारी यानी कि सेकेंड Speed वो है टेन किलोमीटर पर आवर। तो डी वन और डी टू तो बराबर है क्योंकि Distance जो है वो सेम है, सिर्फ Speed चेंज हुई है और एक Time दिया गया है, दूसरा Time मालूम करना है। तो हम क्या कर लेंगे, V one T one is to V two T two, इस तरह से हम फाइंड आउट कर लेते हैं। वी वन की जगह लिख देंगे हम सिक्स किलोमीटर जो है per hour multiply by fifty, fifty minutes तक ये है। तो अब हमें टी टू मालूम करना है तो हम टी टू को ऐसे लिख लेते हैं, वी टू की जगह हमें दिया गया है टेन किलोमीटर पर आवर, तो हम ये लिख लेते हैं। अब हमने वैल्यूज़ को पुट कर दिया, हम इस फॉर्मूले को रीअरेंज कर लेंगे। टेन जो है वो टी टू से मल्टीप्लाई हो रहा है तो इज इक्वल्स टू इस तरफ जाके क्या होगा, डिवाइड होगा। देन फाइव सिक्स ज़्यादा होते हैं थर्टी और ज़ीरो ऐसे आ जाएगा यानी कि थ्री हंड्रेड डिवाइडेड बाय टेन। तो थ्री हंड्रेड को टेन से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, थर्टी मिनट्स। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट है। यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर Distance सेम है, Speed चेंज हुई है, तो हमें Time फाइंड आउट करना है। अगर Speed जो है वो ज़्यादा हो जाएगी तो जाहिर बात है कि Time कम लगेगा। तो पहले क्या है, फिफ्टी मिनट्स लग रहे थे six kilometre per hour speed पे फिफ्टी मिनट्स लगे, तो ten kilometre per hour speed हो जाएगी तो थर्टी मिनट्स लगेंगे। आई होप आपको ये Time Speed और Distance के जो Problems थे समझ आए होंगे। Thank you so much for watching.